नमस्कार दोस्तों, CEC के इस लाइव एडुसेट लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। मित्रों, निरंतर यही प्रयास हमारा और निरंतर यही कोशिशें हमारी कि आप तक पहुँचे, चाहे वो विभिन्न सामग्री के माध्यम से हो या फिर अपने इस लाइव एडुसेट लेक्चर के माध्यम से उन तमाम एक्सपर्ट्स को आमंत्रित करने के माध्यम से हो जिनके द्वारा आप तक जानकारी पहुंचती है और आप अपने आप को लाभान्वित महसूस करते हैं। मित्रों, आज के इस सेशन में हम बात करेंगे मैथिली शरण गुप्त की Yashodhra पर, और इसके लिए एक बार फिर से हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर रुचिरा ढींगरा। डॉक्टर रुचिरा ढींगरा, सबसे पहले यही कहना चाहूँगी कि CEC के लाइव एडुसेट लेक्चर्स के माध्यम से आप तक पहुंचती हैं, आप तक तमाम सामग्री पहुंचाती हैं जो कई बार हो सकता है कि आपको किताबों के पन्ने पलटने पर ना मिले, और अगर मिले भी तो कई बार बहुत सी भ्रांतियां होती हैं, बहुत सी ऐसी पंक्तियां होती हैं जो शायद समझ नहीं आती। तो एक बार फिर से मैं डॉक्टर रुचिरा ढींगरा के बारे में आपको बताना चाहूँगी। डॉक्टर रुचिरा ढींगरा शिवाजी कॉलेज के Hindi विभाग में एसोसिएट प्रोफेसर के रूप में कार्यरत हैं और यही कहना चाहूँगी कि इनका एक्सपीरियंस हम सभी के लिए ज्ञानवर्धक होगा, यानी कि इनका एक्सपीरियंस हम सभी के काम आएगा इस विषय पर जानकारी पाने के लिए। तो हमारा आज का विषय है मैथिली शरण गुप्त की Yashodhra. सबसे पहले स्वागत करना चाहेंगे डॉक्टर रुचिरा ढींगरा का और फिर चाहेंगे कि ये इस लेक्चर को आगे बढ़ाएं। डॉक्टर ढींगरा, आपका स्वागत है।
नमस्कार। नमस्कार मित्रों, आज हम बात करेंगे मैथिली शरण गुप्त की खंड काव्य Yashodhra के ऊपर। भारतीय संस्कृति और सभ्यता के उद्घोषक, उसे पूरी शिद्दत के साथ मानने वाले राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त आधुनिक Hindi साहित्य जगत में अपना महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। उनके द्वारा विभिन्न कृतियों का सृजन हुआ, जिनमें महत्वपूर्ण है साकेत, जो महाकाव्य है। खंड काव्यों में अगर हम देखें तो जयद्रथवध, भारत भारती, पंचवटी, Yashodhra, द्वापर, नहुष, अंजलि और अर्घ, अजित, अर्जन और विसर्जन, झंकार, जय भारती, पृथ्वीपुत्र, स्वदेश संगीत। मौलिक नाटकों की भी इन्होंने रचना की है, जिनमें अनघ, चंद्रहास, तिलोत्तमा, निष्क्रिय प्रतिशोध और विसर्जन के नाम लिए जा सकते हैं। इतना ही नहीं, मैथिली शरण गुप्त ने भास के नाटकों का अनुवाद भी किया है और इन नाटकों में हम स्वप्न वासव दत्ता, प्रतिमा रत्नावली, रुबायत उमर खयाम और मेघनाथ वध, वीरांगना, अभिषेक, विमारक के नाम ले सकते हैं।
जहाँ तक Yashodhra का प्रश्न है, Yashodhra गद्य पद्य मिश्रित चंपू काव्य है और ये गौतम बुद्ध की पत्नी Yashodhra को लेकर लिखा गया काव्य है, जिसमें गौतम बुद्ध की पत्नी ने जो उनके विरह में अपना जीवन व्यतीत किया, उसको कवि ने भावपूर्ण तरीके से अपने पाठकों के समक्ष प्रस्तुत किया है। Yashodhra राजा सुप्त बुद्ध और उनकी पत्नी पमिता की पुत्री हैं और जो पमिता हैं वो राजा शुद्धोदन की बहन हैं। 16 वर्ष की अल्प आयु में ही Yashodhra का विवाह गौतम बुद्ध से कर दिया गया और उस समय गौतम बुद्ध का नाम सिद्धार्थ था। Yashodhra का देहावसान 78 वर्ष की आयु में हुआ। इस पूरी की पूरी कालावधि में 16 वर्ष से लेकर अपनी मृत्यु पर्यंत तक जो जीवन Yashodhra ने जिया, उसको मैथिली शरण गुप्त ने अपनी लेखनी के माध्यम से अपने पाठकों के समक्ष प्रस्तुत किया है। गुप्त जी ने रवि बाबू के लेख काव्येतर उपेक्षिता से प्रेरणा लेकर अपने महाकाव्य साकेत की रचना की थी और इसमें उन्होंने लक्ष्मण प्रिया उर्मिला के एकांत करुण चौदह वर्षीय विरह को अपनी संपूर्ण भावुकता के साथ अपने पाठकों के सामने रखा था। किंतु तब तक मैथिली शरण गुप्त की विरह जो दृष्टि थी उसमें इतनी परिपक्वता, स्पष्टता नहीं थी और इसलिए साकेत की उर्मिला पाठकों के ऊपर अपना उतना अपेक्षित प्रभाव नहीं डाल पाई जितना Yashodhra को पढ़कर पाठक जो हैं वो भाव विद्वलित हो जाते हैं। आ, देखा जाए तो Yashodhra के माध्यम से कवि ने समस्त संसार में नारी की जो स्थिति है उसको हमारे सामने उभार कर रखा है। साकेत की प्रेरणा से सृजित होने के बावजूद Yashodhra पाठक के सामने एक ऐसी नारी को प्रस्तुत करती है जो करुणा से पूर्ण है, कर्तव्य युक्त है, किंतु अपने स्वाभिमान के साथ अपनी जिंदगी को जीना चाहती है। कविवर दिनकर के शब्दों में अगर हम कहें तो Yashodhra के बहाने कवि ने नारी समस्या पर अनेक ऐसे संकेत तथा अनेक ऐसी बातें कहने के सुयोग निकाल लिया है जिनके लिए उपयुक्त अवसर उसे साकेत में नहीं मिले थे।
केवल नारी समस्या की पृष्ठभूमि पर देखें तो साकेत के उर्मिला संबंधी अंशों की अपेक्षा Yashodhra अधिक प्रौढ़ कृति है। उर्मिला को लेकर कवि ने इस विषय में सोचना शुरू किया था कि नारियों की समस्या क्या है, पतियों के वैराग्य के साथ क्या उनका कोई संबंध है तथा नवयुग की दृष्टि से इस समस्या का समाधान क्या हो सकता है। इस चिंतन का प्रारंभिक रूप उर्मिला के व्यक्तित्व में मिलता है, किंतु इसकी पूर्ण परिणति Yashodhra में हुई है। वास्तव में उर्मिला, Yashodhra और विष्णुप्रिया एक ही चिंतन के तीन सोपान हैं। इनमें एक ही भाव का उत्तरोत्तर विकास होता गया है। कविवर ने इस बात को रेखांकित किया है कि मैथिली शरण गुप्त ने अपनी तीनों कृतियों में, चाहे वो उर्मिला को लेकर लिखी गई हो, चाहे विष्णुप्रिया को लेकर लिखी गई हो अथवा Yashodhra को लेकर लिखी गई हो, इन तीनों ही कृतियों में उन्होंने नारी के उस रूप को चित्रित करने का प्रयास किया है जो वियोग के कारण, अपने पति से वियोग के कारण दुखी है और अपने स्वाभिमान को अपने सामने रखकर अपना जीवन जीना चाहती है। कोई भी देश, कोई भी राष्ट्र, कोई भी समाज अथवा कोई भी परिवार तब तक उन्नति नहीं कर सकता, तब तक वो अपना विकास नहीं कर सकता जब तक युग युग से प्रताड़ित, युग युग से उपेक्षित, युग युग से पीड़ित नारी को समाज में सम्मान नहीं मिलेगा। और शायद इसीलिए मैथिली शरण गुप्त ने ही नहीं, बाद के कवियों ने भी नारी के इस रूप को रेखांकित करने का प्रयास किया है। अगर हम छायावाद के आधार स्तंभों में प्रसाद जी को देखें तो उन्होंने भी ध्रुव स्वामिनी में, ध्रुव स्वामिनी के माध्यम से इस बात को रेखांकित करने का प्रयास किया है कि नारी केवल वस्तु नहीं है, नारी केवल भोग की वस्तु नहीं है, उसको सम्मान की ज़रूरत है और यदि आप उसको सम्मान नहीं देते तो आपकी भी प्रगति नहीं हो सकती। ध्रुव स्वामिनी में भी ध्रुव स्वामिनी निरंतर अपने पति को इस बात का एहसास दिलाने का प्रयास करती है कि मेरी भी कुछ अधिकार हैं, मैं भी कुछ हूँ, मेरा भी कुछ सम्मान है, किंतु जब रामगुप्त उसके सम्मान की रक्षा नहीं कर पाता तो वो अंत में उससे मुक्त होने का भी निर्णय ले लेती है और यही शायद आधुनिक नारी की पहचान है। भारत भारती में भी मैथिली शरण गुप्त ने इसी बात को रेखांकित करने का प्रयास किया है। उनके अनुसार पाले हुए पशु पक्षियों का ध्यान तो रखते सभी, पर नारियों की दुर्दशा का क्या देखते हैं हम कभी।
हमारी एक आदत बन गई है कि हम नारियों के विषय में एक बहुत संकीर्ण दृष्टिकोण को रखते हैं। हम ये मानते हैं कि नारी का अर्थ है परिवार को चलाने वाली, नारी का अर्थ है प्रेम, त्याग की मूर्ति। नारी केवल अपने बारे में नहीं सोचेगी, वो अपने परिवार के बारे में, अपने पति के बारे में, अपने बच्चों के बारे में सोचेगी और इसलिए उसे वो सब कार्य करते रहना है जो उससे अपेक्षित है। किंतु नारी स्वयं क्या चाहती है, इस बात की तरफ हमारा पुरुष समाज कभी भी अपना ध्यान नहीं देता है। नारी का के विभिन्न रूपों को मैथिली शरण गुप्त ने अपने खंडकाव्य में चित्रित करने का प्रयास किया है, जिसमें उनका वीरांगना रूप, माता रूप, पत्नी रूप, स्वाभिमानी रूप और विरहिणी रूप, पुत्री रूप आदि हमें दिखाई देता है। साकेत, विष्णुप्रिया और Yashodhra प्रत्येक में नारी हमें आदर्श के उच्च सिंहासन पर बैठी हुई नजर आती हैं और ऐसा लगता है कि मानो वो अपने पतियों के साथ जीते हुए अपने व्यक्तित्व को खोजने का प्रयास कर रही हैं और गुप्त जी ने अपनी कृतियों के माध्यम से नारी को उसका यही खोया हुआ अस्तित्व, यही खोया हुआ व्यक्तित्व प्रदान करने का प्रयास किया है। ये सभी नारियां सोचती हैं कि मोक्ष पाना यदि जीवन का सर्वोच्च ध्येय है तो नारियों को उससे वंचित क्यों रखा जाता है? क्या ये ज़रूरी है कि उस ध्येय को प्राप्त करने के लिए पुरुष उनका परित्याग करें? क्या ऐसा नहीं हो सकता कि उस ध्येय को प्राप्त करने के लिए नारी और पुरुष मिलकर गृहस्थाश्रम का समुचित निर्वाह करते हुए उसे प्राप्त करें? और जैसे इस संसार को चलाने के लिए स्त्री और पुरुष दोनों के होने की आवश्यकता है, तो इस मुक्ति को पाने के लिए केवल पुरुष ही आगे क्यों बढ़ता है? और क्या ये ज़रूरी है कि उसे पाने के लिए वो अपनी अर्धांगिनी को, अपनी जीवन संगिनी को छोड़कर चला जाए? इससे पूर्व जितना भी काव्य लिखा गया था उसमें नारी के इस पक्ष को लेकर कभी भी कवियों ने या साहित्यकारों ने विशेष चर्चा नहीं की थी। ये शायद इसलिए भी है क्योंकि उस समय उनकी दृष्टि केवल पुण्य पक्ष पर टिकी रही और वो इस पक्ष के उस पक्ष को भूल गए जहाँ पर जो पति का साथ देने वाली, पति की सहधर्मिणी, पति को प्रेरणा देने वाली जो नारी है वो वियोग की अवस्था को वहन करती है। Yashodhra में यह विवशता उर्मिला की भांति हमें नजर नहीं आती। इन दोनों में ये अंतर है कि Yashodhra अपने विरह को मूक रूप से स्वीकार नहीं करती है, वो कहीं ना कहीं मुखर हो उठती है। कमलाकांत पाठक ने इस विषय में कहा भी है, Yashodhra वियोगनी अबला के पत्नीत्व और मातृत्व उभय पक्षों का पूर्णतः साधक तथा द्वंद्वमयी कठिन साधना में निरत रही है। Yashodhra और उर्मिला दोनों ही कुलवधुएं हैं और पारिवारिक सीमा में कालयापन करती हैं। स्वाभिमान, निरअवधि वियोग, आत्मसंयम, मातृत्व, पारिवारिक दायित्व की भावना आदि विशेषताएं उर्मिला से Yashodhra को पृथक करती हैं। दोनों में अगर हम कोई साम्य देखते भी हैं तो वो साम्य केवल इतना है कि दोनों विरह को भोगती हैं, दोनों अनिश्चितकालीन विरह को भोगती हैं और दोनों में ये आशा रहती है कि उनके पति एक ना एक दिन वापस आएंगे और पुनः उनका जीवन यथावत चलने लगेगा। मैथिली शरण गुप्त द्विवेदी युग के कवि हैं और उस समय नारी को देवी के रूप में प्रतिष्ठित किया गया था। नारी में सभी गुणों की कामना की गई थी। वो त्याग की मूर्ति है, प्रेम की मूर्ति है, कर्तव्य भावना उसमें कूट कूट के भरी होनी चाहिए और उसके वो परिवार के आगे, पति के आगे, परिवारजनों के आगे वो कुछ भी नहीं सोचती है। अपनी कृति Yashodhra में कवि ने नारी के दोनों ही रूपों को, जो आदर्श है और भव्य है, इन दोनों ही रूपों को समुचित रूप से चित्रित किया है। Yashodhra में गुप्त जी ने Yashodhra के दोनों ही रूपों को चित्रित करते हुए कहा है, और वो कौन से दो रूप हैं? एक उसका पत्नी रूप और एक उसका जननी रूप। और इन्हीं दोनों रूपों में, पत्नी रूप में और जननी रूप में नारी जो है वो आदर्श की प्रतिमूर्ति मानी जाती है। इन दोनों ही मूर्तियों को चित्रित करते हुए कवि कहते हैं, अबला जीवन हाय तुम्हारी यही कहानी, आंचल में है दूध और आंखों में पानी। आधुनिक कवि रीतिकालीन कवियों की भांति नारी को केवल मांसल रूप में देखने का पक्षधर नहीं है। वो नारी के उस रूप को भी आदर देता है जिसमें वो गृह और कुटुंब दोनों के मध्य एक रेखा खींचती हुई नजर आती है, दोनों के बीच एक समझौता करती हुई वो अपने जीवन को जीती है। कवि की भावना का झुकाव पूर्णतः नारी के गृह और परिवार संबंधी प्राचीन आदर्शों की ओर है, किंतु इतना होते हुए भी उन्होंने यद्यपि पौराणिक नायिकाओं को या पौराणिक पात्रों को लेकर काव्य रचना की, किंतु वो पौराणिक उन मान्यताओं के विरोधी रहे हैं जहां पर नारी को केवल आदर्श रूप में मूक पशुवत अपना जीवन जीते हुए चित्रित किया जाता है। वो ये मानते हैं कि नारी में अपना एक स्वाभिमान होना नितांत ज़रूरी है और उस स्वाभिमान की रक्षा करना नारी का अपना दायित्व है।
आ, वो पति आ, की पति भक्ति के क्रूर नियमों से नारी को निकालकर नारी और पुरुष को एक तरह से समकक्ष खड़ा करने के पक्षधर रहे हैं। पत्नी के रूप में उन्होंने नारी के जिन रूपों की प्रतिष्ठा की है या नारी के रूप में उसकी जिन विशेषताओं की चर्चा की है, उसके विषय में हम कह सकते हैं कि उन्हें भारतीय पत्नी का एकांत, स्थिर, वासना रहित, त्यागमय, कर्तव्य तत्पर और धर्मनिष्ठ और तपस्वी रूप ज़्यादा प्रिय था। इसके अतिरिक्त उन्होंने अर्धांगिनी रूप की चर्चा की है, जननी रूप की चर्चा की है और अंत में उन्होंने इस बात की ओर भी रेखांकित किया है कि पत्नी जो है वो अपने पति को आगे ले जाने के लिए उसके लिए प्रेरणा का स्रोत भी बनकर आती है। प्रेम नारी जीवन का प्रथम और अंतिम सत्य है। वो प्रेम के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार रहती है और वो अपने प्रेम पे किसी भी प्रकार का अनाधिकार बर्दाश्त नहीं कर पाती। मैथिली शरण गुप्त की पत्नी Yashodhra जो हैं वो नारी को वैराग्य मार्ग पर बाधा नहीं मानती हैं। उनका ये मानना है कि वो क्षत्राणी हैं और क्षत्राणी होने के कारण वो स्वयं अपने पतियों को युद्ध में विजय प्राप्त करने के लिए सुसज्जित करके भेजती हैं। तो यदि ये जीवन से संघर्ष है, अगर ये मुक्ति की तलाश है, तो भी एक प्रकार का ये युद्ध है और इसमें नारी अपने पतियों के लिए एक ढाल बनकर या उनका पथ प्रदर्शक बनकर ही उपस्थित होती है। और ये ये भी वो कहना चाहते हैं कि नारी कभी भी अपने पति के पथ में बाधा उत्पन्न नहीं करती। Yashodhra अपने जीवन की वास्तविकता को बताते हुए Yashodhra काव्यकृति में कहती हैं, वधु सदा मैं अपने वर की, पर क्या पूर्ति वासना भर की, सावधान हा निज कुल घर की, जननी मुझको जानो। पत्नी के रूप में यदि नारी अपने पति के साथ जो सांसारिक कर्तव्य हैं उनका पालन करती है, तो वो इस दृष्टि से भी पूजनीय है, आदरणीय है कि वो अपने पति और पति के परिवार को आगे बढ़ाने के लिए, उनकी कुल को आगे बढ़ाने के लिए, नाम को आगे बढ़ाने के लिए उन्हें संतान उत्पन्न करके देती है। और इसलिए भी वो और औरों की तुलना में या पुरुष की तुलना में हम कह सकते हैं कि एक नहीं दो दो मात्राएं नर से बढ़कर नारी। Yashodhra गृहस्थाश्रम के पालन को बहुत महत्वपूर्ण मानती हैं। उनका ये मानना है कि हम केवल अपने अधिकारों की बात करते हैं, किंतु अधिकारों के साथ-साथ यदि हम अपने कर्तव्यों का पालन करते हैं तो अधिकार हमें भीख में मांगने की आवश्यकता नहीं होती, वो स्वयमेव हमें मिलते चलते हैं।
इस संदर्भ में डॉक्टर बरसुवाल का कथन है, एक सफल गृहिणी और आदर्श माँ के नाते अपने जातीय और राष्ट्रीय कर्तव्यों का पालन करने के साथ ही Yashodhra की नारी अपने व्यक्तित्व पर पुरुष समाज द्वारा चिपकाए गए वासना पूर्ति के लेबल को उतारने में भी सफल हुई है। स्पष्ट है कि Yashodhra अपने व्यक्तित्व के द्वारा इस बात को बताने में पूरी तरह से सक्षम है कि वो केवल अपने पति के पत्नी ही नहीं है, वो केवल उनकी वासना की पूर्ति का साधन ही नहीं है, केवल गृहस्थ आश्रम के एक कर्तव्य का पालन करने वाली ही नहीं है, वो अप, वो अप, उसका अपना एक व्यक्तित्व है और उस व्यक्तित्व को समझाने के लिए, उस व्यक्तित्व के साथ आगे बढ़ने के लिए वो कटिबद्ध है और उसके लिए वो अपने पति को भी आ, इस बात के लिए तैयार करती है कि उसका पति आगे आए और उसको वो सम्मान, वो मान दे। Yashodhra अनुरागिनी है। वो स्वप्न में भी अपने पति से अलग होने की कामना नहीं करती, अपने पति से अलग होने के बारे में सोच भी नहीं सकती हैं और इसलिए जब अर्धरात्रि को सिद्धार्थ उन्हें सोता हुआ छोड़कर मुक्ति की तलाश में सिद्धि प्राप्त करने के लिए जाने का निश्चय लेते हैं तो स्वप्न में भी Yashodhra बड़बड़ा उठती हैं, नाथ कहाँ जाते हो, अब भी यह अंधकार छाया है। स्वप्न टूटने पर Yashodhra क्रंदन से चित्कार कर उठती हैं जब वो ये देखती हैं कि सिद्धार्थ उनके बगल में नहीं हैं और वो उन्हें बिना बताए सोता हुआ छोड़कर चले गए हैं। हाँ, जगकर क्या पाया मैंने, वह स्वप्न भी गवाया मैंने। जिस स्वप्न में वो सिद्धार्थ के साथ है, उस स्वप्न को निंद्रा से जागने के पश्चात जब वो टूटा हुआ देखती हैं तो वो बहुत दुखी होती हैं और उन्हें कष्ट इस बात का नहीं है कि सिद्धार्थ क्यों चले गए, उन्हें सबसे बड़ा कष्ट इस बात का है कि वो उन्हें बिना बताए गए। उन्होंने उन्हें इस लायक भी नहीं समझा कि वो अपने जीवन का इतना बड़ा निर्णय ले रहे थे। वो अपनी पत्नी और अपने पुत्र को छोड़कर जा रहे थे, कितने समय के लिए जा रहे हैं ये बात सिद्धार्थ को भी नहीं पता थी और इस बात को उन्होंने अपनी पत्नी से बताना या उसके साथ साझा करना भी उचित नहीं समझा। इतना होने पर भी Yashodhra अपने पति का मान रखती हैं। वो स्वयं खुद कुछ भी समझें, वो खुद ये कहें कि वो मुझे बताकर जाते या उन्होंने इस प्रकार का आचरण क्यों किया, किंतु वो अपनी सखी गौतमी के समक्ष अपने पति का मान पूरी तरह से रखती हैं।
जब गौतमी उनसे कहती हैं कि सिद्धार्थ इस तरह से गए और ये जो है ये पूरी तरह से पुरुष समाज कितना निर्दयी है इस बात को चित्रित करता है, तो Yashodhra कहती हैं, अरे तू उन्हें निर्दय कैसे कहती है, वे तो किसी कीट पतंग का दुख भी नहीं देख सकते। गौतमी का जब कहना था कि तभी तो हम लोगों को इतना सुख दे गए हैं, तो Yashodhra प्रत्युत्तर में उन्हें कहती हैं, नहीं, वे अपने दुख का भागी बनाकर हमें अपना सच्चा आत्मीय सिद्ध कर गए हैं और हम सबके सच्चे सुख की खोज में ही गए हैं। वह पति को मार्गच्युत ना करके अपनी आकांक्षाओं को, अपनी इच्छाओं को दबा लेती हैं और अपने अनुराग को विराग में परिवर्तित कर देती हैं और कह उठती हैं, मेरी नयन मालिके माना तूने बंधन तोड़ा, पर तेरा मोती ना बने हा प्रिय के पथ का रोड़ा। माना मेरे प्रिय अब मेरे से दूर चले गए हैं और उनकी याद में मैं अपने ऊपर उतना आ, मैं अपने संयम नहीं रख पा रही हूँ, मेरी नेत्रों से निरंतर अश्रु प्रवाहित हो रहे हैं, किंतु वो फिर भी ये कामना करती हैं कि ये अश्रु उनके पति के मार्ग में रोड़ा ना बने और उनके पति जिस सिद्धि को प्राप्त करने के लिए, जिस कामना के लिए वो घर को छोड़कर गए हैं, उसमें सिद्धि प्राप्त करके ही वापस आए। Yashodhra मातृत्व की उज्ज्वलता से परिपूर्ण हैं। वो ये मानती हैं कि शायद सिद्धार्थ ने उनके अंदर वो गुण देखे थे कि वो अपने वियोग में दुखी Yashodhra पर ये दायित्व डालकर गए हैं कि वो माता और पिता दोनों का दायित्व पूरी ईमानदारी के साथ, पूरी निष्ठा के साथ निर्वाह करने में समर्थ हैं। Yashodhra अपने पुत्र का लालन पालन पूरी निष्ठा के साथ करती हैं। स्वामी मुझको मरने का भी देना गए अधिकार, छोड़ गए मुझ पर अपने इस राहुल का सब भार। और जिस तरह से सिद्धार्थ चाहते थे कि राहुल का लालन पालन हो, उसी तरह से Yashodhra उसका लालन पालन करती हैं, उनमें संस्कार जगाती हैं, उन्हें अच्छी अच्छी बातें सिखाती हैं और एक भावी राजा के में जो गुण होने चाहिए उन सारे के सारे गुणों को अपने बेटे राहुल में संचित करने का प्रयास करती हैं। डॉक्टर गिरिजा दत्त शुक्ल गिरीश के अनुसार Yashodhra के राहुल जननी और सिद्धार्थ पत्नी के उक्त दो भव्य रूपों के अंकन के साथ गुप्त जी ने उसको नारी जाति की प्रतिनिधि के रूप में अंकित किया है।
समस्त नारी जाति के केवल यही दो रूप हमारे सामने उपस्थित होते हैं, उसका पत्नी रूप और उसका जननी रूप। गुप्त जी ने उसके व्यक्तित्व के माध्यम से मानो ऐसी मुक्ति को का भी विरोध किया है जिस मुक्ति को पाने के लिए पुरुष को अपनी अर्धांगिनी का त्याग करना पड़े। उन्होंने सांसारिक कर्तव्यों को भुलाकर अपनी प्रगति के पथ में अग्रसर होने वाले ऐसे पुरुष को धिक्कारा है और उन्होंने कहा है कि नारी कभी भी पुरुष के पथ में बाधा उत्पन्न नहीं करती, अपितु वो उसको आगे बढ़ने के लिए निरंतर प्रेरित ही करती है। Yashodhra कहती हैं कि सांसारिक कर्तव्यों को भुलाकर अपनी गृहस्थी को अलग करके अगर कोई व्यक्ति मुक्ति की तलाश में जाता भी है तो ये मुक्ति उन्हें स्वीकार नहीं है। मुक्ति तभी स्वीकार होती है जब व्यक्ति अपने जीवन के सभी कर्तव्यों को, सभी दृष्टियों को, दायित्वों को पूरी तरह से उनका निर्वाह करता है। वो कहती हैं, यदि हमें अपना नियम और शमदम है तो लाख व्याधियां रहें, स्वस्थता सम है। वह जरा एक विश्रांति जहाँ संयम है, नवजीवन दाता मरण कहाँ निर्मम है। भव भावे मुझको और उसे मैं भाऊं, कह मुक्ति भला किस लिए तुझे मैं पाऊं। Yashodhra जिस वृद्ध को देखकर या मृत्यु को देखकर सिद्धार्थ गृहस्थ को छोड़कर मुक्ति की तलाश में जाने का निश्चय करते हैं, उसके लिए Yashodhra कहती हैं कि वृद्धावस्था जीवन का सत्य है और जिस प्रकार कोई व्यक्ति चलते चलते थक जाता है और कुछ समय के लिए वो विश्राम लेता है, उसी तरह से इस जीवन रूपी यात्रा में जो वृद्धावस्था है वो विश्राम है और मृत्यु जो है वो नवीन जीवन को देने वाली है। इसलिए हमें उसकी उपेक्षा कर कर हमें उसकी मुक्ति की तलाश में आगे नहीं जाना चाहिए। और इस प्रकार हम देखते हैं कि Yashodhra जीवन को पूरी उसकी अनंतता के साथ, पूरे उसके महत्व के साथ, पूरे उसके सारतत्व के साथ जीने की कामना करती हैं और वो गौतम बुद्ध को भी इसके लिए प्रेरित करती हैं। हमने ये देखा कि Yashodhra के माध्यम से गुप्त जी ने अपनी इस काव्यखंड में जो खंड काव्य है उनका, उसमें उन्होंने नारी के उस रूप को चित्रित किया है जहां वो पुरुष को आगे प्रेरित करती है कि वो अपने सभी कर्तव्यों का पालन करे। धन्यवाद।
नमस्कार मित्रों, आज हम राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त की आ, के खंड काव्य Yashodhra में Yashodhra के पत्नीत्व और मातृत्व रूप की चर्चा पर बातचीत करेंगे। मैथिली शरण गुप्त ने Yashodhra के माध्यम से समस्त नारी जाति के प्रति अपना सम्मान और अपनी श्रद्धा अर्पित की है। डॉक्टर रवेल चंद आनंद के अनुसार Yashodhra में मातृत्व और पत्नीत्व रूप में Yashodhra का चित्रण प्रस्तुत करते हुए गुप्त जी ने नारी को अपना सम्मान और श्रद्धा तो अर्पित की ही है, उसके स्वतंत्र व्यक्तित्व की भी स्थापना की है तथा उसे उत्थानशील प्रवृत्तियों से संपन्न किया है। Yashodhra की प्रतिमा प्रेममयी और करुण है। इस तरह से हमने देखा कि Yashodhra अपनी पत्नीत्व का निर्वाह करते हुए अपने पुत्र राहुल को पिता और माता दोनों का प्रेम, दोनों का महत्व देती है। Yashodhra पुत्र के लिए जीवित ही नहीं रहती, अपितु उसके लिए गाती भी है और अपना सारा जीवन जो है उसे एक अच्छा व्यक्ति बनाने में लगा देती है। पुत्र के सभी अमंगलों को दूर करना चाहती है, उसकी पीड़ा को स्वयं भोगना चाहती है और वो कहती है, बेटा मैं तो हूँ रोने को, तेरे सारे मल धोने को, हंस तू है सब कुछ होने को। वो सब कुछ भूलकर उस बच्चे को, राहुल को उसका बचपना देती है, उसे शिक्षा देती है कि वो किस प्रकार सद्गुणों से पूरित हो।
Yashodhra अपनी विरह जर्जिता जीर्ण शीर्ण नौका में एकमात्र सहारा राहुल को ही देखती है और उसे लगता है कि वो अपने इस विरह का जो समय है उसको वो राहुल के माध्यम से ही, राहुल के सहारे ही वो पूरी तरह से जी पाती है। इस निधि के योग्य पात्र यदि था ये तुच्छ गात्र, तो यही प्रतीति मात्र दैव दया तेरी, जीर्ण तरी भूरी भार देख अरी एरी। उसका मानना है कि निश्चित रूप से सिद्धार्थ ने उसके अंदर वो गुण देखे होंगे, उन्होंने ये स्वीकार किया होगा कि Yashodhra उस विरह को पूरी तटस्थता के साथ या पूरे स्वाभिमान के साथ सह पाएंगी और तभी वो उन्हें अर्धरात्रि में अकेला बिना बताए छोड़कर मुक्ति की तलाश में निकल पड़ते हैं। Yashodhra काव्यकृति में गुप्त जी ने राहुल जननी गोपा के मातृ हृदय की सभी अभिलाषाओं को, सभी आकांक्षाओं को, सभी इच्छाओं को पूरी तरह से रेखांकित किया है। उन्होंने जिस प्रकार से सूरदास कृष्ण की बाल लीलाओं का वर्णन करते हैं, उसी तरह से उन्होंने माता को राहुल की विभिन्न क्रियाओं को देखकर आनंदित होते हुए चित्रित किया है। लटपट चरण चाल अटपट सी, मन भाई है मेरे, तू मेरी उंगली धर अथवा मैं तेरा धर धाऊं। उनकी सारी की सारी वृत्तियां राहुल पर आकर केंद्रित हो जाती हैं। बस मैं ऐसे ही निभ जाऊं, राहुल निज रानीपन देकर तेरी चिर परिचर्या पाऊं, तेरी जननी कहलाऊं तो इस परवश मन को बहलाऊं। निश्चित रूप से Yashodhra पति के वियोग में व्याकुल हैं, किंतु वो ये नहीं भूलती कि राहुल का पूरा का पूरा दायित्व उन पर है। वो राहुल की बाल क्रीड़ाओं में उसी प्रकार से आनंद का अनुभव करती हैं जैसे यशोदा छोटे कृष्ण को जब वो विभिन्न प्रकार की क्रियाएं करते हैं, माखन चोरी करते हैं, चीर हरण करते हैं, तो उन्हें देखकर वो आनंदित होती हैं। उसी तरह से Yashodhra राहुल की क्रियाओं पर आनंद का अनुभव करती हैं। इतना ही नहीं, वो राहुल को शिक्षा देने में, उसमें करुणा की भावना को जागृत करने में, मनुष्यता को जागृत करने में भी अपना पूरा योगदान देती हैं। और इस बात का हमें पता उस कहानी के माध्यम से चलता है जब राहुल अपनी माता से अनुरोध करता है कि मुझे कहानी सुननी है।
और माता Yashodhra उसे माँ कहे एक कहानी के माध्यम से उसे उस समय का चित्रण करती हैं या ये कहानी सुनाती हैं जब एक व्याघ एक पक्षी को मारता है और एक व्यक्ति उस पक्षी को बचाता है, उसकी सेवा करता है। इतने में व्याघ आकर उस पक्षी के ऊपर अपना अधिकार जताने लगता है। दोनों में बहस होती है, बात राजा तक पहुंचती है, राजा से न्याय करने के लिए कहा जाता है। यहीं पर आकर Yashodhra अपनी बात को विराम देती हैं और वो राहुल से कहती हैं कि तुम बताओ कि न्याय क्या होना चाहिए। राहुल कहता है, कोई निरअपराध को मारे तो क्यों अन्य उसे ना उबारे, रक्षक पर भक्षक को वारे, न्याय दया का दानी। जो व्यक्ति न्याय करना जानता है वो यही बात स्वीकार करेगा कि रक्षक जो है वो भक्षक से कहीं श्रेष्ठ होता है। और इसलिए राहुल ने केवल कहानी सुनी ही नहीं थी, उसने कहानी गुनी भी थी, उसको आत्मसात भी किया था। यशोदा राहुल को वो सारे के सारे संस्कार एक कहानी के माध्यम से दे देती हैं, जो बाद में चलकर गौतम बुद्ध के नाम से प्रसिद्ध हुए सिद्धार्थ अपने शिष्यों को देते हैं। Yashodhra के व्यक्तित्व का सर्वाधिक प्रमुख पहलू हम उसके स्वाभिमान में देखते हैं। वह माननी है, गर्वनी है और पूरे के पूरे खंडकाव्य में उसे इसी बात की चिंता है या इसी बात का दुख है कि उसके पति उसे बिना बताए गए हैं। वो कहीं पर भी इस बात की शिकायत नहीं करती कि सिद्धार्थ उसे छोड़कर क्यों गए, मुक्ति की तलाश में क्यों गए। वो कहती है कि वो जाते तो हम खुद ही उनका तिलक करके मृत्यु रूपी जो युद्ध था उसमें विजयी होने की कामना से उसे भेज देती, पर उनको दुख केवल यही है कि वो मुझे बिना बताए गए हैं। वो स्वीकार करती हैं कि सिद्धार्थ भी Yashodhra से उतना ही प्रेम करते थे और तभी शायद जब उन्होंने एक दिन एक वृद्ध को, एक अस्वस्थ व्यक्ति को, एक रुग्ण व्यक्ति को और अंत में एक मृत्यु को देखा, तब वो इस बात से दुखी हो गए क्या उनकी Yashodhra भी एक समय में आकर वृद्ध हो जाएंगी, रोगी हो जाएंगी, या कभी ऐसा समय भी आएगा जब Yashodhra उनके जीवन से चली जाएंगी। उस कामना, उस कल्पना मात्र से वो इतने दुखी हो गए कि वो उनको छोड़कर मुक्ति की तलाश में चले गए। उनका कहना था सिद्धार्थ जी का, देखी मैंने आज जरा, हो जावेगी क्या ऐसी ही मेरी Yashodhra, हाय मिलेगा मिट्टी में वह वर्ण सुवर्ण खरा, सूख जाएगा मेरा उपवन जो है आज हरा।
किंतु मृत्यु बोध और क्षण बोध इन दोनों की त्रस्त, आतंकित और संशंकित करने वाली जो ये बात थी वो सिद्धार्थ को मुक्ति की तलाश के लिए आगे लेकर जाती है और Yashodhra जो है उसको विरह देकर जाती है। Yashodhra को विरह वेदना देने में वो संकोच नहीं करते। पड़ी रहे तू मेरी भव भुक्ति, मुक्ति हेतु जाता हूँ यह मैं, मुक्ति मुक्ति बस मुक्ति। मेरा मानस हंस सुनेगा और कौन सी युक्ति, मुक्ता फल निर्द्वंद चुनेगा, चुन ले कोई शुक्ति। Yashodhra को बिना बताए सोता छोड़कर चले जाना सिद्धार्थ की दृष्टि में उचित हो सकता है, किंतु Yashodhra की दृष्टि में ये अनुचित है। सिद्धार्थ जाते हुए सोचते भी हैं, क्या तुझे जगाऊं एक बार, पर है अब भी अप्राप्य सार। सो अभी स्वप्न ही तू निहार, हे शुभे श्वेत के साथ श्याम, ओ क्षणभंगुर भव राम राम। और इस प्रकार सिद्धार्थ इस क्षणभंगुर संसार को अपनी विदा देकर उस मुक्ति की तलाश में चले जाते हैं, जिससे ये आवागमन का चक्र जो है वो समाप्त हो सके। वे जानते हैं कि जब तक वो अमृत को तलाश कर वापस लेकर आएंगे, तब तक Yashodhra माँ और पिता दोनों के दायित्वों का संपूर्ण रूप से निर्वाह करने में सक्षम हैं। वे कहते हैं, राहुल मेरे ऋण मोक्ष माप, लाऊं मैं जब तक अमृत आप, माही तेरी माँ और बाप, दुल मृदु हृदय के मृदुल दाम। Yashodhra मानती हैं कि ये जीवन जो है वो क्षणभंगुर है। जिस शरीर के बूढ़े होने से, जर्जर होने से और अंत में समाप्त होने के भय से सिद्धार्थ इतने भयभीत हो जाते हैं कि वो मुक्ति की खोज में निकल पड़ते हैं, वो शरीर तो नश्वर है, एक ना एक दिन समाप्त हो जाएगा। ये भी सत्य है कि मृत्यु के बाद पंचतत्वों में विलीन ये शरीर दोबारा से नवजीवन को प्राप्त करता है और दोबारा से उसके अंदर वही चेतना, वही स्फूर्ति, वही उल्लास जो है वो उत्पन्न हो जाता है। Yashodhra में निर्वेद कहीं से भी हमें दिखाई नहीं देता, उसके व्यक्तित्व में हमें रति भावना ही दिखाई देती है, जो उसके चिंतन का मूल हम कह सकते हैं। भले ही मार्ग दिखलाओ लोक को, गृह मार्ग ना भूलो हाय, तजो हे प्रियतम उस आलोक को, जो पर ही पर दर्शाए। Yashodhra सिद्धार्थ से ये विनती करती हैं कि मुक्ति की तलाश में उन्हें ये नहीं भूलना चाहिए कि उनका पहला कर्तव्य अपने परिवार की ओर, अपने गृहस्थ की ओर है, और जो चीज़ उन्हें अपने परिवार से, अपनी गृहस्थी से दूर कर रही है वो कभी भी काम में नहीं हो सकती।
सत्कर्म करते हुए जीने को ही जीवन का इष्ट मानना Yashodhra की सबसे बड़ी विशेषता है। वो संसार हेतु सतबार मरने की भी कामना करती हैं। वो कहती हैं, भव भावे मुझको और उसे मैं भाऊं, कह मुक्ति भला किस लिए तुझे मैं पाऊं। इस संसार में रहकर अपने कर्तव्यों का समुचित रूप से निर्वाह करते हुए वो अपने जीवन को पूरी तरह से जीते हुए इस मृत्यु से विदा लेना चाहती हैं। Yashodhra को पीड़ा ये है कि उन्होंने सिद्धार्थ ने उन्हें मोम सदृश कोमल माना और वो ये भूल गए कि वो शतरानी हैं और वो उन्हें स्वयं सुसज्जित करके रण में भेजने में सक्षम हैं। स्वयं सुसज्जित करके क्षण में प्रियतम को प्राणों के प्रण में हम ही भेज देती हैं रण में, शास्त्र धर्म के नाते सखी वो मुझसे कहकर जाते। पूरी की पूरी Yashodhra में बार बार Yashodhra को इसी बात का की चिंता है, इसी बात का दुख है कि सखी वो मुझसे कहकर जाते। पंचवटी में भी गुप्त जी ने इसी ओर संकेत किया है कि नारी पुरुष की सहधर्मिणी ही नहीं, उसे उच्च सिंहासन पर अवस्थित करने वाली भी है, उसे उचित मार्ग दिखलाने वाली भी है। नारी के जिस भव्य रूप का स्वाभिमान भाषी हूँ मैं, उसे नरों में पाने का उत्सुक अभिलाषी हूँ मैं। प्रेमचंद ने भी एक जगह पे ये कहा था कि यदि पुरुष में नारी के गुण आ जाते हैं तो वो देवता बन जाता है, और अगर नारी में पुरुष के गुण आ जाते हैं तो वो कुल्टा बन जाती है। Yashodhra को गौतम का इस प्रकार से चुपचाप बिना बताए चले जाना कांटे सा निरंतर चुपता रहता है। वो कहती हैं, सिद्धि हेतु स्वामी गए, यह गौरव की बात, पर चोरी चोरी गए यही बड़ा व्यघात। वह बार बार यही सोचती हैं, मुझको बहुत उन्होंने माना, पर क्या पूरा पहचाना, मैंने मुख्य उसी को जाना जो वे मन में लाते। Yashodhra अपने पति की अनुगामिनी बनना चाहती हैं, जो कुछ वो चाहते हैं वो कार्य करना चाहती हैं, किंतु उसे इन बात का दुख है कि गौतम बुद्ध ने सिद्धार्थ के रूप में उनकी पूरी की पूरी शक्ति को पहचाना नहीं और वो उन्हें बिना बताए घर छोड़कर चले गए। Yashodhra अपने सास ससुर की, अपने प्रियजनों की पूरी की पूरी चिंता करती हैं, अपने दायित्वों का निर्वाह करती हैं और भरसक इस बात का प्रयास करती हैं कि वो उनके सामने ना आए। क्यों? क्योंकि वो जानती हैं कि उनके आक्षेपों का, उनके प्रश्नों का Yashodhra के पास कोई उत्तर नहीं है और ऐसी स्थिति में मौन रह जाना ही उनके लिए अंतिम विकल्प उपस्थित होता है। वो कहती हैं, सास ससुर पूछेंगे तो उनसे क्या अभी कहूँगी मैं, हा गर्विता तुम्हारी मौन रहूंगी, सहूंगी मैं। उन्हें खुद भी नहीं पता होता कि सिद्धार्थ गौतम बुद्ध के रूप में कब वापस आएंगे, आएंगे भी या नहीं आएंगे। और इसीलिए जब उनके ससुर उनसे ये पूछते हैं कि क्या वो अनुचरों को भेजकर सिद्धार्थ को वापस बुलाने का उपक्रम करें, तो वो मना कर देती हैं और वो ये मानती हैं कि सिद्धार्थ कोई बच्चे नहीं हैं, वो जानते हैं कि वो किसके लिए घर को छोड़कर गए हैं, किसकी प्राप्ति के लिए गए हैं, और इसलिए जब तक वो उस सिद्धि को प्राप्त नहीं कर लेते तब तक परिवारजनों का भी ये दायित्व है कि वो मौन रहकर उनके यज्ञ में अपनी आहुति भी दें। Yashodhra का यह मान उसका पुत्र राहुल भी जानता है और वो ये मानता है कि निरंतर कष्ट को चाहे Yashodhra सह रही हैं, किंतु वो अपनी पीड़ा को राहुल से कभी भी साझा नहीं करती, उससे भरसक छुपाने का प्रयास करती हैं। राहुल कहता है, अब जब तात यहाँ लौट कर आएंगे और वे भी तेरा मुंह छोटा बतलाएंगे, तो मैं सुन उनसे कहूँगा बस इतना, मुंह जितना हो किंतु मानी मन कितना। Yashodhra अंत तक अपने आप को वहीं पर रखने के लिए दृढ़ संकल्प हैं जहां पर सिद्धार्थ उन्हें छोड़कर गए हैं। वो जब सिद्धार्थ वापस आते हैं तब भी वो उनका स्वागत करने के लिए खुद आगे बढ़कर नहीं आती। वो कहती हैं कि यदि सिद्धार्थ उन्हें जहां छोड़कर गए हैं वो वहीं पर आकर उन्हें दोबारा से अंगीकार करें। Yashodhra विदुषी हैं, वे अपनी परिस्थिति के सभी पक्षों को पूरी तरह से जानती हैं, समझती हैं और उनको आ, समझते हुए वो अपने जीवन को, मातृत्व को पूरी तरह से उसका निर्वाह करने में अपने आप को सक्षम मानती हैं। आ, उसे इतना कवि ने अपने भावुकता से, अपनी अभिव्यक्ति के माध्यम से, अपने कलम के रंगों के माध्यम से उसे इतना कमनीय बना दिया है कि Yashodhra के चरित्र के सामने, उसके व्यक्तित्व के सामने अमिताभ की आभा भी फीकी पड़ जाती है। गौतम बुद्ध भी हमें Yashodhra के विरह के सामने बहुत छोटे नजर आने लगते हैं और निरंतर जो पाठक है वो ये सोचने पर विवश हो जाता है कि क्या पुरुष की सिद्धि प्राप्त करने के पीछे किसी Yashodhra के अश्रुपूरित जो तपस्या है, क्या हम उसे कम करके आंक सकते हैं? क्या उसका उतना ही योगदान नहीं है जितना कोई पुरुष बीहड़ जंगलों में जाकर तपस्या करके प्राप्त करता है? किंतु सामान्यतः उस पीड़ा को, उस वेदना को या उस तपस्या को जो नारी अपने पुरुष के पीछे रहकर करती है, उसे अनदेखा कर दिया जाता है।
Yashodhra भी तो यही देखना चाहती है। वो कहती है, प्रिय तुम तपो, सहूं मैं भरसक, देखूं बस हे दानी, कहाँ तुम्हारी गुण गाथा में मेरी करुण कहानी। वो कहती हैं कि जब जब संसार इस बात की चर्चा करेगा कि सिद्धार्थ ने गौतम बुद्ध का रूप धारण करके किस प्रकार समाज में करुणा की, दया की अजस्त्र धारा फैलाई थी, वहाँ कभी ना कभी किसी ना किसी रूप में Yashodhra की चर्चा अनिवार्य रूप से होगी। Yashodhra को अनदेखा कोई भी व्यक्ति नहीं कर पाएगा। गुप्त जी ने साकेत, Yashodhra, भारत भारती, विष्णुप्रिया सभी में नारी को पुरुषों के समकक्ष घोषित करते हुए उनकी पवित्रता का और उनकी शक्ति का नमन किया है। और उन्होंने ये भारत भारती में इस पंक्तियों के माध्यम से अपनी भावनाओं को व्यक्त किया है। हे प्रीति और पवित्रता की मूर्ति सी वे नारियां, गेह में वे शक्ति रूपा, देह में सुकुमारियां। जो देह से, शरीर से इतनी कोमल लगती हैं कि ऐसा लगता है कि वो जीवन की कठिनाइयों को पूरी तरह से झेल नहीं पाएंगी, उन्हें पुरुष का सहारे की आवश्यकता है। ऐसी नारियां भी पुरुष को प्रेरित करती हैं, उनके साथ खड़ी रहती हैं और कठिन से कठिन स्थितियों का भी सामना करने के लिए तैयार रहती हैं। भारत भारती में ही गुप्त जी अन्यत्र लिखते हैं, केवल पुरुष ही थे ना वे जिनका जगत को गर्व था, ग्रह देवियां भी थीं हमारी, देवियां ही सर्वथा। केवल पुरुष ही समाज को एक रास्ता नहीं दिखाते, केवल वो ही सिद्धि प्राप्त नहीं कर सकते, उनके पीछे जो नारी है जो उन्हें ऐसा करने के लिए प्रेरित करती है वो भी आदर की, वो भी नमन की पात्रा है। Yashodhra का राग रोग बन जाता है क्योंकि सिद्धार्थ उसे बिना बताए गए हैं। ये वियोग की अवधि जो निरअवधि है, उसे पता ही नहीं है कि गौतम के रूप में सिद्धार्थ कब कपिलवस्तु वापस आएंगे। इस अवधि को जीना, इस अवधि को व्यतीत करना Yashodhra के लिए मुश्किल है। वो कहती हैं, मिला नहा इतना भी योग, मैं हंस लेती तुझे वियोग, देती उन्हें विदा में गाकर, भार झेलती गौरव पाकर, यह निश्वास ना उठता हाकर, बनता मेरा राग ना रोग। अगर सिद्धार्थ को वो तिलक करके जानते बूझते सिद्धि के मार्ग पर अग्रसित करती तो शायद उनका दुख झेलने का जो उनकी शक्ति है वो और बढ़ जाती और वो हंसते हुए अपने पति को विदा करती। आकांक्षा को विस्मृत कर वो असीम धैर्य और दृढ़ता का परिचय देती हैं, अपने कर्तव्यों का पालन करती हैं, अपने पुत्र का लालन पालन करती हैं और गौतम बुद्ध का वहीं पर इंतज़ार करती हैं जहां पर बुद्ध उन्हें छोड़कर गए थे। ऐसे अवसर पर कुसुम के समान सुकोमल और वज्र के समान कठोर होकर अपनी निजता को, अपनी योग्यता को वो सिद्ध करने का प्रयास करती हैं और अपनी आत्मशक्ति का परिचय देती हुई वो कहती हैं, जाएं सिद्धि पावे वे सुख से, दुखी न हो इस जन के दुख से, उपालंभ दूं मैं किस मुख से, आज अधिक वे भाते। Yashodhra को सिद्धार्थ क्यों अधिक भाने लगते हैं? इसके पीछे का कारण स्पष्ट है कि अब सिद्धार्थ केवल Yashodhra के बारे में, राहुल के बारे में या अपने परिवार के जनों के बारे में ही नहीं सोच रहे हैं, वो व्यक्ति सुख से समष्टि सुख की तरफ गए हैं। वो केवल अपने ही मुक्ति की कामना के लिए नहीं गए, वो सारे संसार के लिए मुक्ति की तलाश में गए हैं और यही बात Yashodhra को गर्व का अनुभव कराती है। वेदना की अभिव्यक्ति ही Yashodhra का मूल प्रतिपाद्य है। कवि का उद्देश्य भी गोपा के स्वतंत्र व्यक्तित्व को, उसकी योग्यता को, उसकी दृढ़ता को, उसके स्वाभिमान को पाठक के सामने चित्रित करना रहा है। सिद्धार्थ की सिद्धि के पीछे गोपा का हाथ है और इस बात को भावुकता के साथ कवि ने स्पष्ट किया है। उनका ये मानना है कि सिद्धार्थ गौतम बुद्ध के रूप में तब तक हमारे सामने उपस्थित नहीं हो सकते थे जब तक मूक रूप से गोपा उनका साथ ना देती। Yashodhra अंत तक निरीह अबला के रूप में हमारे सामने उपस्थित नहीं होती। वो दया की भीख नहीं मांगती हैं, वो कभी भी अपने अधिकारों के लिए लड़ती नहीं हैं। वो ये नहीं कहती हैं कि मेरा अधिकार ये है, मुझे इस अधिकार को दो। वो गर्व के साथ, स्वाभिमान के साथ अपने जीवन को तेज के साथ और विश्वास और दृढ़ता के साथ जीती हैं और उन्हें इस बात की का पूर्ण विश्वास है कि एक ना एक दिन सिद्धार्थ दोबारा से कपिलवस्तु में आएंगे।
वह अपने अधिकार की चेतना के लिए कहती हैं, देखूं स्वामी क्या लोगे, गोपा भी दे लेगी तुम दोगे, मेरे हो तो मेरे होगे, भूले हो पहचानो, चाहे तुम संबंध न मानो। चाहे उस संबंध को, पति पत्नी के संबंध को छोड़कर उसे अपने बंधनों को मुक्त करके सिद्धार्थ चले गए हैं, किंतु Yashodhra का मानना है कि पति और पत्नी का संबंध किसी सूक्ष्म डोर से हमेशा बंधा रहता है, चाहे वो पास हो चाहे दूर हो, उस डोर को कोई तोड़ नहीं पाता। और शायद यही एक आशा, यही एक विश्वास उनका अंत तक बना रहता है और सिद्धार्थ भी उनके विश्वास को तोड़ते नहीं हैं। जब वो गौतम बुद्ध बन जाते हैं तो वो कपिल वस्तु में आते हैं और Yashodhra जिस मान के लिए, जिस स्वाभिमान के लिए अपने जीवन को अब तक जी रही थीं, उनको आकर वो अंगीकार करते हैं। डॉक्टर कमलाकांत पाठक का इस विषय में वक्तव्य है, वह दैन्य और दर्प, पत्नीत्व और मातृत्व, प्रेम और कर्तव्य की समष्टि है। वह पागल सी असमर्थ होकर भी व्यक्तित्वपूर्ण भारतीय नारी का गौरवपूर्ण चरित्र है। कवि ने उसके माननीय रूप का अधिक आग्रह दिखाया है और इसी कारण उसे अपनी अंतर्वृत्तियों को विशेष रूप से संयमित रखना पड़ा है। उसे दृढ़ विश्वास है कि नाथ तुम जाओ किंतु लौट आओगे, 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 और यही विश्वास उसका कृति के अंत तक बना रहता है। और हम देखते हैं कि सिद्धार्थ भी उसके विश्वास को धूमिल नहीं होने देते, वो उसके विश्वास को पूरा करते हैं। आज हम अपने वक्तव्य को यहीं विराम देते हैं और अगली बार हम Yashodhra के विषय में और अधिक चर्चा करेंगे। धन्यवाद।
इसी के साथ हम धन्यवाद देना चाहेंगे Dr. Ruchira Dhingra का, जिस तरीके से उन्होंने व्याख्या दी है Yashodhra पर। उम्मीद करते हैं कि आप सबको ज़रूर पसंद आई होगी, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास कुछ क्षण हैं जिसमें हम चाहेंगे कि आपसे छोटी सी वार्तालाप करें, बात करें। अगर हम आधुनिक नारी के परिप्रेक्ष्य में देखें तो क्या Yashodhra का संबंध आज की नारी से दिखाई देता है या नहीं दिखाई देता?
आ, बिल्कुल गीतिका जी दिखाई देता है, क्योंकि आज भी हम अपने अस्तित्व की हम तलाश करते हुए नजर आते हैं। आज भी हमें लगता है कि चाहे हम कितने भी वक्तव्य दे लें, कितने भी हम आख्यान पढ़ लें, कितने भी हम भाषण दे लें, किंतु नारी की स्थिति जो है वो दोयम स्थिति पे ही हमें समाज में दिखाई देती है। Yashodhra भी ये मानती हैं कि यद्यपि वो सिद्धार्थ की पत्नी हैं, राहुल की माँ हैं, किंतु उनका अपना स्वयं का भी एक व्यक्तित्व है, एक अस्तित्व है और उसको नकारा नहीं जा सकता। वो गौतम बुद्ध के जा के जाने पे दुखी हैं। वो कहती हैं, रेमन आज परीक्षा तेरी, विनती करती हूँ मैं तुझसे, बात ना बिगड़े मेरी। जब गौतम बुद्ध कपिल वस्तु में आते हैं, उनके द्वार पे खड़े हैं, सब लोग उनसे मिलने जाना चाहते हैं, पर वो नहीं जाती। वो कहती हैं कि मैं वहीं खड़ी हूँ जहाँ पर गौतम मुझे छोड़कर गए थे। और तब गौतम आते हैं और वो कहते हैं, माननी मान तजो रही तुम्हारी बान। तो हम भी आज भी हम ये चाहते हैं कि पुरुष अगर हमें अपने से बढ़कर ना माने, पर कम से कम हमें अपने समकक्ष तो माने। और यही बात Yashodhra में भी हमें दिखाई देती है।
कह सकते हैं कहीं ना कहीं Yashodhra प्रतीक है भारतीय नारी का, जो सदियों से चली आ रही हमारी प्रथा है, प्रथा भी नहीं कहेंगे, जो हमारे आपसी संबंध है, जिस डोर से हम जुड़ते हैं विवाह के बाद और ये मानते हैं कि यही हमारा जीवन है, कहीं ना कहीं Yashodhra उस बात का द्योतक है, हम ये कह सकते हैं।
जी। जी बिल्कुल।
तो उम्मीद करते हैं सभी आप सभी को आज का ये लेक्चर ज़रूर पसंद आया होगा और हम रुचिरा जी से जानने की कोशिश करते हैं कि क्या हम Yashodhra पर और आगे बात करने वाले हैं।
आ, बिल्कुल, हम अगली परिचर्चा में इसी बात पे बात करेंगे कि क्या Yashodhra अपने आ, इस खंड काव्य के माध्यम से गुप्त जी Yashodhra के अंत में इस बात को प्रतिष्ठित कर पाए हैं या नहीं कर पाए, क्या वो अपने स्वाभिमान को पूरी तरह से रख पाई हैं। और मैं कहना चाहूँगी कि Yashodhra जो हैं वो एक तरह से वेदना और नारी स्वाभिमान की अजस्त्र धारा हमारे सामने प्रवाहित करती हुई नजर आती हैं।
बहुत खूबसूरत बात। और यहाँ पर हम यही कहना चाहेंगे कि साहित्य हमें हमारा आईना दिखाता है, समाज का आईना दिखाता है, हमारे स्वयं का आईना दिखाता है, इसलिए हमें साहित्य निरंतर पढ़ते रहना चाहिए, ये नहीं सोचना चाहिए कि जो बीत गई सो बात गई, बात गई।
सो बात गई।
तो यही हम चाहेंगे कि आप हमारे इन लेक्चर्स को निरंतर देखते रहें, अपनी प्रतिक्रिया हमारे साथ साझा करते रहें। इसके लिए आपको हम अपनी ईमेल आईडी देते हैं जिस पर आप अपने सुझाव, अपने प्रश्न हम तक पहुँचा सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी है info dot C C at the rate N I C dot in. इस लेक्चर को जल्द आपके लिए यूट्यूब पर अपलोड कर दिया जाएगा और इस लेक्चर को देखने के उपरांत जब आपको महसूस हो कि हाँ कुछ प्रश्न, कुछ बातें रह गई हैं, तो बेशक आप हमें लिख सकते हैं और हम यही कोशिश करेंगे कि अगली बार जब रुचिरा ढींगरा हमारे स्टूडियो में आएँ तो हम आपके उन प्रश्नों का हल साक्षात यहाँ पर दे पाएँ इन्हीं के माध्यम से। तो यही चाहेंगे कि आप हमें देखते रहें और इसी के साथ हम आपसे यहाँ पर विदा लेते हैं। आपसे जल्द मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार। नमस्कार।
नमस्कार।